सेल्स के बिजनेस में हमें हमेशा ध्यान रखना है, जब भी कोई चीज हम किसी को सेल करने जा रहे हैं, हम जब भी किसी व्यक्ति को कोई चीज देने के लिए जा रहे हैं, तो हमें SALESMAN नहीं बनना है, हमें CONSULTANT बनना है। We have to be a consultant, not to be a salesman. Salesman से दुनिया बचना चाहती है, CONSULTANT से दुनिया सलाह लेती है। आप डॉक्टर के पास जाते हो, डॉक्टर क्या करता है? वो आपको दवाइयां नहीं बेचता, वो आपको कंसल्ट करता है। आपको ये प्रॉब्लम है, इस प्रॉब्लम के लिए आपको ये लेना चाहिए, आपको ये इस्तेमाल करना चाहिए, आपको ये खाना चाहिए, आपको ऐसी दिनचर्या व्यतीत करनी चाहिए, ये सारी चीजें वो आपको कंसल्ट करता है और लास्ट में एक प्रिस्क्रिप्शन बना के दे देता है, ये दवाइयां ले लीजिएगा, ये खा लीजिएगा, पांच दिन बाद वापस आके मिलिएगा। This is called consultancy. तो किसी को आप बेचना नहीं है, आपको आपको कंसल्ट करना है। यदि किसी के पास पैसे की कमी है तो आप उनको बोलिए, देखिए Direct Selling आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है, आप Direct Selling से आप अपनी इस पैसे की कमी को दूर कर सकते हो। या आपको ये हेल्थ इशू है, आप इस हेल्थ इशू को आप इस प्रोडक्ट से सही कर सकते हो। या आप इंश्योरेंस के बिजनेस में हो तो आप बोल सकते हो आपकी फैमिली की सिक्योरिटी के लिए, आपके फ्यूचर के लिए आप लोग यदि इस चीज में इन्वेस्ट करोगे, यदि आप ये वाली पॉलिसी लोगे तो ये आपके लिए अच्छी होगी। This is what called consultancy. तो be a consultant instead of being a salesman. हमें SALESMAN नहीं बनना है, हमें CONSULTANT बनना है।